अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो Reliance Industries का देखे होंगे तो आप आज के दिन लाइव मार्केट में 1970 पे एंट्री भी ले लिए होंगे दोस्तों, क्योंकि मेरे प्रीवियस वीडियो में टारगेट्स एंड लेवल्स अचीव हो जाने के बाद मैं 1970 1970 रुपीज़ देखने को मिला। तो Reliance Industries में एंट्री ले लीजिए, पिछले वीडियो में भी बता दिया हूं दोस्तों, और आज के वीडियो में भी fresh entry and fresh exit level बताने वाला हूं। फ्रेश एंट्री तो आपको अभी पता चल गया 970। तो इसके अंदर रिवर्सल जाता हुआ एवरेज स्ट्रैटेजी क्या मेंटेन करे, आगे बढ़ता हुआ इसके अंदर नॉर्मल प्रॉफिट कैसे बुक करें, नीचे जाता हुआ स्ट्रैटेजी मेंटेन हो रही है तो ओवरऑल एवरेज के ऊपर डबल प्रॉफिट कैसे कमाए, आज के वीडियो में पूरे मैं डिटेली बताने वाला हूँ। क्योंकि अभी तक हमारे Reliance Industries में क्लियर कट का मामला चल रहा है, तो हमें हर बार प्रॉफिट हुआ है तो इस बार भी प्रॉफिट ही होने वाला है दोस्तों। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ जाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Reliance Industries. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। अगर आप कैंडल चार्ट देखेंगे, ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों। वन डे के कैंडल चार्ट के हिसाब से मैंने क्या बताया था दोस्तों, इसके अंदर हमारी प्रॉफिट बुकिंग ऊपर लेवल पे हो चुकी है। तो अब इसके अंदर रिवर्सल जाता हुआ एंट्री किधर ले, ये बात मैंने प्रीवियस वीडियो में 1970 पे एंट्री लेने के बारे में मैंने बता दिया था दोस्तों। अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखें तो आज आप 1970 पे एंट्री भी ले चुके हैं और ऑलरेडी सेवन रुपीज़ के प्रॉफिट में भी आप हैं दोस्तों। अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो दोस्तों डरने वाली बात कुछ नहीं है, आपको 1970 फिर से कल या परसों के लाइव मार्केट में देखने को मिलेगा। आप ये लेवल के पास एंट्री लेके चल सकते हैं। एंट्री लेने के बाद स्ट्रैटेजी किधर मेंटेन करें ये इंपॉर्टेंट होता है, आगे बढ़ता हुआ स्टॉक को किधर एग्जिट करें ये भी इंपॉर्टेंट होता है। तो आप आगे बढ़ता हुआ स्टॉक 2010 एग्जिट करके चलिए मंथली टारगेट्स के अंदर दोस्तों। रिवर्सल जाता हुआ इसके अंदर nineteen, 1940 एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चलिए। ये दो लेवल भी पकड़ के चलेंगे तो आप इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन होके 1955 ओवरऑल एवरेज बनेगा। और जो आपने लेवल पे लिया है 1970 एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के बाद 1970 जो आप लेवल पे लिए हैं यही 1970 जाते हुए दिखा तो आपको इधर भी डबल से ट्रिपल प्रॉफिट हो जाएगा दोस्तों। ये लेवल्स पूरे मंथली टारगेट्स के लिए लेके चलिए। अगर आप शॉर्ट टर्म टारगेट्स में ट्रेड करना चाह रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी मैं शॉर्ट टर्म टारगेट्स सभी को पता है, अगर मेरे वीडियोस फॉलो करते हैं तो हर बार वो लेवल्स अचीव होते ही रहते हैं। तो देखिए ये बार अगर आप शॉर्ट टर्म टारगेट्स में ट्रेड करना चाह रहे हैं मेरे लेवल्स पे तो देखिए 2040 शॉर्ट टर्म टारगेट्स लेके चलिए, 2070 प्रोफेशनल लेके चलिए। इससे पहले जो मैंने 1970 एंट्री करी है, 1940 आप इसमें एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, 2010 ये लेवल पे एग्जिट ले लीजिए। ये जो ऊपर के ये वाले लेवल्स हैं दोस्तों, ये मंथली टारगेट्स के लिए हैं। ये जो लेवल्स बता रहा हूँ ये शॉर्ट टर्म टारगेट्स में ट्रेड करने के लिए है दोस्तों। यही लेवल्स होंगे रिलायंस इंडस्ट्री में प्रॉफिट बुक करने के लिए। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Sixteen दिसंबर 2020 वेनसडे Reliance Industries का क्लोजिंग है 1976.55 पैसा। ये मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ सेवनटीन दिसंबर 2020 थर्सडे के लिए। थर्सडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले। आप मेरे targets and stop loss live market में ट्रेड कर सकते हैं। अगर आप लाइव मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं, आपको लेवल्स मेरे अचीव होते हुए दिखे हैं, आपने एंट्री भी ले लिया, तो immediate targets and stop loss लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट्स हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा। अगर आप पहली बार वीडियो पे आए हैं तो आप लेवल्स पे काम करने के लिए थोड़ा घबरा रहे हैं, तो आप क्या करिए, लाइव मार्केट में आप पेपर ट्रेडिंग करिए। पेपर ट्रेडिंग करते हुए देखिए लेवल्स अचीव होने के बाद टारगेट्स अचीव हो रहे हैं तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, ये भी आपको पता चल जाएगा। उसके अगले बाद जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से कौन से लेवल पे स्टॉक को ट्रेड करना है और कौन से कौन से लेवल पे करना नहीं है। और एक बात, रिलायंस ऐसा स्टॉक है जिसके अंदर वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है और हर बार हम लोग प्रॉफिट बुक करते हुए चल सकते हैं, चाहे वो इंट्राडे हो चाहे वो मंथली टारगेट्स हो।